फिर भी यहाँ आसाम में हम लोग का यहाँ यह खेटी हो रहा है यह जो खेट है लोग बरोधान के नाम से जानते हैं तो यह जो खेट अगर सही मात्रा में पानी, खार, धूब, बारिश और यह जो जमिन के निशे से जो एक कृतिम जो जल सिंचन का जो वेवस्ता है वो उपलब्द कराने से यह खेट बहुत बढ़िया होता है तो हम लोगों ने यह अभी तो बारिश बहुत कम आता है यह सिजन में इसलिए हम लोग अंदर ग्राउंड वातर का भी यूज किया तो अभी यह जो खेट है अभी लगभग यह जो बीज आने का ताइम हो गया तो यह जो खेट है बढ़ो खेट यह जो पेदी है यह क्रॉप है पेदी क्रॉप बढ़ो खेट जो है यह इसका जो उत्पादन जो है बहुत ज़्यादा होता है पेदाबर बहुत ज़्यादा ह इसका production होता है लेकिन यहां में अभी लोग बहुत पीसे है लोग अभी ये खेटी के पीसे तो लगा नहीं है तो हम लोगों ने एक परिक्षा के तोर पर इस बार ये खेट को लगाया तो आप लोग देखिएगा कि कैसा हुआ है और comment भी किजिएगा अगर हो सके तो